दो मुकाबले में दो जीत के साथ UP ने WPL के Points Table में MI और RCB को हिलाया। जी हां, आपने बिल्कुल ठीक सुना, UP वॉरियर्स की टीम ने अपने पिछले दो मुकाबलों में जीत के बाद भैया Points Table के समीकरण को काफी दिलचस्प बना दिया है। जो टॉप थ्री टीमों की रेस है वो काफी मजबूत हो गई है। किसके किसके बीच में वो जंग है आपको बताते चलें तो RCB, MI, डीसी और UP टीम चारों जद्दोजहद करती हुई नजर आ रही हैं और वहीं एक टीम अब लगभग इस रेस से बाहर हो चुकी है। हम WPL 2024 के पूरे Points Table पर नजर डालेंगे, ये देखेंगे कि गुरु कौन सी टीम किस स्थान पे है, किसके टॉप थ्री में फिनिश करने के चांसेस ज्यादा हैं और कौन सी टीम अब लगभग रेस से बाहर हो गई है। इन सभी बातों पर हम चर्चा करेंगे। लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी व्यूअर्स से यही आग्रह है कि अगर आपको हमारे अपडेट्स पसंद आते हो तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब, फेसबुक पेज पर देख रहे हो तो फेसबुक पेज को फॉलो और वीडियो अगर पसंद आए तो वीडियो को शेयर भी अवश्य जरूर करिएगा। तो ये आपके स्क्रीन पर WPL का पूरा Points Table है। डीसी पहले स्थान पर आ चुका है क्योंकि भैया उन्होंने RCB को मात दिया है। तीन मुकाबले में दो जीत के साथ 1.271 का बेहतरीन रन रेट रखकर डीसी पहले पे है चार पॉइंटों के साथ। RCB दूसरे पे है, तीन मुकाबले में दो जीत के साथ प्लस पॉइंट सेवन जीरो फाइव का नेट रन रेट रख के दूसरे स्थान पे। तो RCB cricket के जो प्रशंसक है भैया उनके लिए खुशखबरी वाली बात है कि उनकी RCB इस साल बॉटम ऑफ द टेबल ना होकर अभी तक टॉप ऑफ द टेबल में बरकरार, दूसरे स्थान पे या तो पहले स्थान पर जितने भी अभी मुकाबले हुए हैं उसमें इन्होंने अपना नाम शुमार करवा कर रखा है। ये UP के लिए, ये RCB टीम के लिए और उनके प्रशंसकों के लिए काफी खुशी की बात है। वहीं UP टीम ने जो चौथे पे चल रही थी, ऐसा लग रहा था कि भैया जो गुजरात का हाल होगा वही UP का हाल होगा, क्योंकि हीली का बल्ला बोल नहीं रहा था, गेंदबाजी में एक्लेस्टोन के अलावा कोई दमखम दिख नहीं रहा था, दीप्ति उस तरीके का गेंदबाजी कर नहीं पा रही थी। मगर अंतिम दो मुकाबलों मुकाबले जीत करके UP ने दिखा दिया है कि उनके भी लड़कियों में दमखम है। हीली बन, रन बनाएंगी ही बनाएंगी कभी ना कभी। नवगिरे भैया नई खोज आ गई है, काफी तेज रन बनाती हुई दिख रही है, भारतीय टैलेंट है। फिर बात करें उनके पास अब अट्टा पट्टू भी है, graceharris का बल्ला बोल ही रहा है। गेंदबाजी में दीप्ति, एक्लेस्टोन जैसी उनके पास होनहार गेंदबाज है, जिस कारण से अब UP भी टॉप थ्री के रेस में आ चुकी है। चार मुकाबले में दो जीत के साथ चार point point two point two one one का इनका नेट रन रेट है। वहीं MI की बात करें तो भैया इनका निगेटिव नेट रन रेट है, ये थोड़ा MI के लिए चिंता की बात है। और जो कल का मुकाबला MI वर्सेस RCB, ये काफी दिलचस्प मुकाबला है। ये Points Table के जो समीकरण है उसको काफी कुछ खोल देगा। जो मुकाबला ये हारेगा उसके लिए बहुत कह सकते हैं आपको मायूसी हाथ लगेगी, क्योंकि भैया फिर Points Table में उसका समीकरण गड़बड़ाएगा। दो हार अगर RCB हारेगा लगातार हो जाएगा, वहीं MI हारेगा तो उसके लिए भी चिंताएं बढ़ जाएगी, क्योंकि उनका एक तो नेट रन रेट माइनस में माइनस वन एट टू का है, चार पॉइंट है उनके पास।
कल का हार RCB के समीकरण को घबराएगा, कल का हार MI हारेगी तो MI के समीकरण को घबराएगा टॉप थ्री में फिनिश करने के लिए। वहीं गुजरात की बात करें तो भैया ये लगभग छट गई है, इनकी टीम में दमखम नहीं दिख रहा है, जिस वजह से तीन मुकाबले खेले तीन में हार का सामना करना पड़ा है, ज़ीरो पॉइंट है और नेट रन रेट की क्या ही चर्चा करें जब इन्होंने खाता तक नहीं खोला है। तो ये पूरा Points Table का सूरत हाल है। समीकरण यही है कि दिल्ली टॉप पर है, दिल्ली की टीम मजबूत है, मेग लैनिंग उनकी कप्तान है और टॉप थ्री में वो फिनिश करती हुई दिख रही है। वहीं RCB, UP और MI के बीच में जबरदस्त लड़ाई और कल का मुकाबला इस Points Table के समीकरण को थोड़ा बहुत और खोल देगा। कल चर्चा करेंगे Points Table पर, मिलते हैं अगले रिपोर्ट में, तब तक आप अपना ध्यान दें, सुरक्षित रहें, स्वस्थ रहें, मस्त रहें। जय हिंद, जय भारत।
अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर करें और cricket से जुड़ी अन्य जानकारियों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।